हेलो एव्रीवन गुड मॉर्लिंग तम के शवं कृष्ण दामो दारम राम नारा हेलो एव्रीवन कैसे हैं आप सभी उम्मीद करती हूं अच्छे होंगे मैं भी अच्छी हूं जूरू करते हैं आज का ग्लॉग इस नाक्स टाइम में मैंने वनाया था ये बेसन की बेसन और आंटा मिक्स पकोड़ी प्याज एंड गोर्या एंडर एड करके और मसाला कॉमन मसाले वही हरी जनिया उपर एड कर दिया थोड़ा से तल लेते हैं एक को चोटे मूटी बूख लगाने के लिए काफी है और फी बना सकते ही कि उसके बाद औ को क deduction के बाद में थोड़ा सक कर गाडरीग वगारा डीयवाय beggri घ्जी में ओकनेट अल्याम है तो बश्य फाब लग कर गई थी देखते हैं इसमें कुछ लगाते हैं प्लांच छोटा सा यह देख सकते हैं आप लोग अब अब इसका कोचिंग गई थी अब तक मैंने सोचा अपनी भी थोड़ी एक्टिविटी कर ही लेते हैं उसके बाद अनुष्का को कुछ ना कुछ सब्दाइच चाहिए होता है तो मैंने गोल रप्पे लाया थे मार्केट से तो मैं भी का लूँगी अनुष्का भी खा लेंगी थड़ा सा उसके बाद मैं टिनर की तयारी कर रही थी सब्ची वे थोड़ी बहुत लाई थी लौक्य मैंने तो उसको वस करके दो लिया है के बदनीया से तोड़ां है तैयारी करछे तो जल्दी से हो जाते हैं जबोख़ी करते विए बहुत अच्छा लगता है पूल तो सब मुझे चट करते विए लगता है बेंगन करने उद्आ हो गया या यह सब मुझे कट करते विए बड़ा सब्दा कोंभिन् f सॉप्ट कट हो जाता है और फ्रेंट्स चॉपिंग बोर्ड भी है मेरे पास बट मैं ऐसे ही कट कट नहीं हूँ और फ्रेंट्स गर्मियों में हलकी सब्ची सीजने बर सब्ची खाएं वाटरी सब्ची ग्रीन तो सही रहता है कुछ हैवी खाने से अच्छा हलका लाइट वेट खाएं और दो रोटी खाते हैं तो एक ही रोटी खाएं तब ही सही रहता है और मैंने यहां पर कट कट की सब्ची में तड़का लगा दिया था सब्ची बनाके तक दूंगी बस गर्मा गर्म रोटी बाद में सेक लेंगे यहां पर मैंने राई और जीरा और हल्दी लहसुन और यह थोड़ा मसाला है डाल दिया था था थोड़ी मैंने लौकी बचा के रख दी है और यह इसके जो जिलका है उसको भी मैंने बॉइल कर लिया है उसकी भी सब्ची बनाएंगे यह सब्ची बनके तयार होगी यह लौकी की दनी असे थोड़ा से गार्निस कर देते हैं उसके बाद थोड़ा सा अनुसका को पढ़ाने बनाने के बाद मैं रोटी से एक ली थी मैंने फिर हम लोगोंने डिनर के लिया था और अनुस्का के पापा आते हैं देर में तो फिर मैंने उनके लिए रख दिया था आठा जब वो आएंगे तब उनके लिए गर्मा गर्म पराठा बना दूंगी मैं इससे सही रहता है मैं अपने लोगों के लिए रोटी बना दूंगी आनुस्का को रोटी ही ज्यादा पतंद है